जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Son Academy में हार्दिक स्वागत है। मैं सूरज पटेल। आज हम लोग कंप्यूटर के जिस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं वह है कंप्यूटर के आउटपुट डिवाइस। हम लोग आउटपुट डिवाइस में आज देखेंगे कि आउटपुट क्या होता है और इसके जो आउटपुट डिवाइस हैं उनको भी देखेंगे हम लोग दोस्तों। तो चलिए आउटपुट डिवाइस क्या होता है इसको समझते हैं। तो आउटपुट डिवाइस वह होता है जो कंप्यूटर को हम लोग इनपुट देते हैं, जैसे कि कीबोर्ड, माउस के थ्रू हम लोग क्या होता है उसको इनपुट देते हैं, मतलब इन डाटा देते हैं उसको। इनपुट डाटा देने के बाद में कंप्यूटर उसे क्या करता है, उसे प्रोसेस करता है। प्रोसेस करने के बाद में उसको हम लोगों को आउटपुट प्रदान करता है। वही आउटपुट जो प्रदान करता है वो कौन-कौन से डिवाइस होते हैं उसी को ही आउटपुट डिवाइस कहते हैं दोस्तों। तो इसमें हम देखते हैं कि आउटपुट डिवाइस में जैसे मॉनिटर हो गया और उसके बाद में प्रिंटर हो गया, ये सब क्या है, आउटपुट डिवाइस होते हैं। और भी बहुत सारे इसमें आउटपुट डिवाइस है, इसको हम लोग देखेंगे, एक एक करके हम लोग देखते चलेंगे। तो आज हम लोग देखते हैं आउटपुट डिवाइस में मॉनिटर देखते हैं। मॉनिटर को आज हम लोग फुल डिटेल में देखते हैं कि क्या-क्या होता है, मॉनिटर के कौन-कौन से टाइप्स होता है उसको देखेंगे। और उसके बाद में मॉनिटर के जिसके रिजोल्यूशन और देखेंगे पिक्सल्स क्या होता है, ये सब देखेंगे हम लोग उसके, और उसमें रिफ्रेश रेट क्या होता है ये सब भी देखेंगे दोस्तों आज हम लोग। तो चलिए देखते हैं हम लोग मॉनिटर। मॉनिटर क्या होता है, यह मॉनिटर यह सॉफ्ट कॉपी प्रदान करने वाला लोकप्रिय आउटपुट डिवाइस होता है दोस्तों। मतलब सबसे अधिक आउटपुट प्रदान करता है हम लोगों को कंप्यूटर के थ्रू, कौन सा है, वही सॉफ्ट कॉपी हम लोगों को देता है मॉनिटर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसमें प्रोसेस्ड डाटा को स्क्रीन पर दिखाता है, मतलब कौन-कौन सा वह प्रोसेस कर चुका है वो हम लोगों को दिखाता है कि इसमें मॉनिटर के थ्रू दिखाता है। और वो हम लोग को कहाँ दिखाई देता है, जो मॉनिटर के उसके स्क्रीन होता है उसी में हम लोग देखते हैं। यह छोटे-छोटे बिंदुओं से बना होता है जिसे हम क्या कहते हैं, उसको पिक्सल्स कहते हैं। मतलब जो स्क्रीन होता है कंप्यूटर का, आप लोग देख रहे होंगे चित्र में कि कंप्यूटर होता है उसमें क्या होता है, कोई सा कंप्यूटर का जो मॉनिटर है या फिर कोई सा भी जैसे टीवी भी है या फिर एलईडी जो भी है उसमें भी क्या होता है, एलईडी टीवी हो गया, वो सब में भी क्या होता है उसमें वह कई पिक्सल से बना हुआ होता है। और इसी पिक्सल्स से क्या होता है कि वह जो पूरा स्क्रीन में क्या होता है उसमें चित्र हम लोगों को दिखाई देता है या फिर ग्राफ हम लोगों को दिखाई देता है या फिर जो अक्षर होता है वो दिखाई हम लोगों को देता है, इसी पिक्सल के थ्रू ही हम लोगों को दिखाई देता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों इसके टाइप्स में, मॉनिटर के टाइप्स हम लोग देखते हैं तो इस, इसके जो टाइप्स में देखते हैं हम लोग डिस्प्ले के आधार पर देखते हैं। हम लोग डिस्प्ले के आधार पर हम लोग देखते हैं तो मॉनिटर, मॉनिटर दो प्रकार का होता है इसमें डिस्प्ले के आधार पर, एक होता है मोनोक्रोम होता है और दूसरा होता है कलर होता है। तो मोनोक्रोम आप लोग जानते हैं दोस्तों, जब पहले ब्लैक एंड वाइट जो टीवी रहता था सेम वैसे ही ब्लैक एंड वाइट मॉनिटर भी होता था। और इसमें क्या होता था, इसमें जो हम लोग को केवल दो ही कलर दिखाई देता था, एक वाइट और दूसरा काला, वह ब्लैक एंड वाइट, मतलब ब्लैक और केवल दिखाई देता था दोस्तों। तो इसमें हम लोग देखते हैं जो कलर होता है, जो कलर वाला मॉनिटर होता है वह मुख्यतः तीन जो कलर होते हैं, प्रकृति के जो मुख्य तीन कलर होते हैं कौन कौन से होते हैं? हरा मतलब ग्रीन, लाल और नीला, ब्लू, रेड और ग्रीन। यही जो तीन कलर होते हैं, इसी तीन कलर के मिक्सिंग से ही क्या होता है, अन्य कोई सा भी कलर बनाया जा सकता है। इसी जो तीन कलर होते हैं इसी से ही ब्लैक बनाया जा सकता है और क्या बनाया जा सकता है इसी से ही, और जो दूसरे कलर होते हैं कोई सा भी कलर हो, येलो हो या फिर सफ़ेद हो, ये सब कलर इसी से ही जो तीनों के कॉम्बिनेशन से ही नया कलर बनाया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तकनीकी के आधार पर। तकनीकी के आधार पर देखते हैं हम लोग मॉनिटर को, इसको तीन भागों में बांटा गया है। एक होता है सी आर टी, दूसरा होता है एल सी डी और तीसरा होता है एल ई डी। तो इसको हम लोग एक वन बाय वन देखते जाते हैं कि कौन सा क्या होता है। इसमें देखते हैं हम लोग सी आर टी क्या होता है, कैथोड रे ट्यूब। आप लोग चित्र में भी देख रहे होंगे जो पहले वाला टीवी आता था सेम वैसे ही मॉनिटर भी आता था, वह बड़े साइज का होता था और पीछे से इसमें क्या होता था, जो कैथोड रे होता है मतलब कैथोड किरण होता है, उसको उसी के थ्रू ही चित्र को उभारा जाता था उसके द्वारा दोस्तों। अब उसके बाद में नेक्स्ट हम देखते हैं एल सी डी। इसके बाद में जो सी आर टी हुआ, सी आर टी के बाद में एल सी डी आया, आने लगा। एल सी डी क्या होता है, लिक्विड क्रिस्टल display, जो इसके शॉर्ट फॉर्म है। इसका फुल फॉर्म कई बार पूछा जाता है दोस्तों कि सी आर टी का फुल फॉर्म क्या होता है, एल सी डी का फुल फॉर्म क्या होता है, ये सब कई बार पूछा जाता है दोस्तों। तो इसका फुल फॉर्म आप लोगों को याद रखे रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। लिक्विड क्रिस्टल display मतलब इसमें क्या होता है, जो क्रिस्टल होता है लिक्विड टाइप का होता है और उसी से ही क्या बनाता है, बनाया जाता है, display बनाया जाता है दोस्तों। इसमें हम लोग देखते हैं एग्जाम्पल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसमें जो एग्जाम्पल है कौन-कौन सा है, एल सी डी का कौन-कौन सा इसका एग्जाम्पल है। देखते हैं हम लोग जो लैपटॉप में जो स्क्रीन होता है वो लैपटॉप में जो स्क्रीन होता है वो होता है सी एल सी डी होता है। दूसरा टैबलेट देखते हैं, खाने वाला टैबलेट नहीं, जो छोटा वाला टैबलेट होता है वो वाला। नेक्स्ट हम देखते हैं स्मार्टफोन जो प्रत्येक हाथ में होता है, लगभग सभी के हाथों में रहता है। इसमें नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक घड़ी होता है, लिप लिप करते हैं वो वाला, वही वाला क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक घड़ी, इसी से ही बना होता है। और कैलकुलेटर, कैलकुलेटर में आप लोग देखेंगे कि उसको थोड़ा सा दबा देंगे तो काला हो जाता है, वो किसका बना होता है, एल सी डी का बना होता है। मतलब उसके display को आप लोग थोड़ा सा दबा के देखिएगा तो, तो उसका कलर थोड़ा चेंज हो जाता है, मतलब वो एकदम लिक्विड का बना ही होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं एल ई डी। इसका जो फुल फॉर्म होता है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, L E D emitting diode.
इसमें हम लोग देखते हैं कि जो एलईडी होता है इसमें क्या होता है, जो एलईडी बल्ब आता है उसी प्रकार से ही जो इसका जो साइज होता है वह बहुत पतला होता है। जो एलईडी का होता है बहुत पतला होता है मॉनिटर में। और क्या होता है ये, यह बिजली की बचत करता है, मतलब 80% तक पूरी तरह से बचत करता है ये। तो ये बहुत ही ज़्यादा है, अच्छा है। और कैसा है ये, इको फ्रेंडली भी होता है, मतलब बिजली को बचा रहा है, मतलब इको फ्रेंडली है ये। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों हम लोग क्वालिटी ऑफ monitor, मतलब monitor का क्वालिटी हम लोग देखते हैं तो यह इसमें हम लोग देखते हैं डॉट पिच, मतलब हर सूचना या ग्राफ को छोटे-छोटे चमकीले बिंदुओं से जो कि बना होता है उसी बिंदु को ही क्या कहा जाता है, उसे डॉट या फिर पिक्सेल्स कहते हैं, डॉट या फिर पिक्सेल्स कहते हैं। मतलब आप लोग जो display देखते हैं वह बहुत सारे उसमें जो छोटे-छोटे उसमें बिंदी बिंदी बहुत सारे उसमें डॉट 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 बहुत सारा उसमें आ, उसी से ही क्या होता है पूरी तरह से वह display बनता है या फिर हम लोग चित्र बनता है या किसी का भी चित्र बनता है तो उससे क्या होता है वह बहुत सारे जो डॉट होता है उसी से ही वह मिलकर बनता है। आप लोग पहले देखे होंगे कि जो चाइनीज़ मॉडल वाला मोबाइल आता था वह बहुत बड़ा बड़ा रहता था, लेकिन उसका जो चित्र होता था पूरी तरह से चौकोना चौकोना दिखाई देता था। वही क्या होता था उसमें पिक्सल्स की जो संख्या होती थी वह बहुत कम होती थी। लेकिन आजकल जो मॉडर्न स्मार्टफोन आता है वह बहुत ही ज़्यादा उसमें पिक्सल्स की संख्या बहुत अधिक होता है, मतलब पिक्सल्स जितना अधिक होगा वह उसमें जो पिक्चर क्वालिटी वह बहुत ही अच्छा होगा, बहुत सुंदर होगा वह। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसमें डॉट जितना नज़दीक होंगे चित्र उतना ही सुंदर होगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में माप देखते हैं हम लोग, मतलब जो monitor होता है उसकी हम लोग माप किससे करते हैं, इसमें कहते हैं डीपीआई से करते हैं। डीपीआई का फुल फॉर्म भी कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में और पूछने की पूरी तरह से संभावना है कि डॉट पर इंच होता है। और इसमें एक बार क्वेश्चन पूछा था दोस्तों कि monitor की जो इसकी क्वालिटी होता है किससे मापा जाता है, तो इसको डीपीआई से मापा जाता है, डॉट पर इंच से मापा जाता है। मतलब डॉट पर इंच में कितनी इसकी संख्या है उसी इसकी जो display होती है उसकी क्वालिटी प्रदर्शित होता है। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने जो देखा है उसको क्विक रिवीजन करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने देखा monitor. Monitor में हम लोगों ने देखा कि यह सॉफ्ट कॉपी प्रदर्शित करने वाला सबसे अधिक लोकप्रिय क्या होता है, यह डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो प्रोसेस्ड डाटा को क्या करता है, यह स्क्रीन में दिखाई देता है हम लोगों को। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं यह छोटे-छोटे बिंदुओं से बना होता है जिसे पिक्सेल्स कहते हैं। मतलब जो प्रत्येक display होता है वह छोटे-छोटे डॉट से बना होता है या फिर वह छोटे-छोटे बिंदुओं से बना होता है, उसी को ही क्या कहते हैं, पिक्सेल्स कहते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसके टाइप्स। टाइप्स में देखते हैं हम लोग इसको display के आधार पर इसको हम लोग डिवाइड करते हैं या इसी के आधार पर इसको बांटते हैं। तो इसमें हम लोग देखते हैं मोनोक्रोम होता है और दूसरा होता है कलर होता है। तो मोनोक्रोम वाला जो होता है वह ब्लैक एंड वाइट वाला जो monitor था वही वाला मोनोक्रोम होता है, और कलर वाला क्या होता है जिसमें कलरफुल, आजकल के जो monitor होते हैं वही कलरफुल होता है दोस्तों। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तकनीक के आधार पर। तकनीक के आधार पर इसको तीन भागों में बांटा गया है। एक होता है CRT, दूसरा होता है एलसीडी और तीसरा होता है एलईडी। तो जो सीआरटी होता है कैथोड रे ट्यूब से बना होता है, मतलब उसी के थ्रू ही इसमें क्या होता है, चित्र दिखाई देता है हम लोगों को। एलसीडी में क्या होता है, लिक्विड क्रिस्टल display, मतलब यह लिक्विड जो क्रिस्टल होता है वह लिक्विड फॉर्म में होता है। और इसमें हम लोग एग्जाम्पल में देखते हैं लैपटॉप, टैबलेट, स्मार्टफोन, इलेक्ट्रॉनिक घड़ी और कैलकुलेटर, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं, ये आते हैं एलसीडी के अंतर्गत। और एलईडी क्या होता है, लाइट इमिटिंग डायोड क्या होता है कि यह जो एलईडी जो बल्ब होता है सेम उसी प्रकार से ही ये भी होता है, उसी के आधार पर ही ये भी काम करता है, उसी के बेस पर ये भी काम करता है। और इसमें क्या होता है, इसकी जो थिकनेस होता है या फिर यह बहुत पतला होता है, मॉनिटर इसमें बहुत पतला होता है और यह जो लाइट होता है लाइट को 80% तक बचाता है और यह क्या है, इको फ्रेंडली है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वालिटी ऑफ monitor. नेक्स्ट हम लोग देखते हैं quality of monitor. Quality of monitor को हम लोग डॉट पिच क्या होता है इसको समझ लेते हैं। हर सूचना या ग्राफ को छोटे-छोटे चमकीले बिंदुओं से बना होता है, जिसे क्या कहा जाता है, डॉट या फिर पिक्सेल्स कहा जाता है। और इसी पिक्सेल्स के आधार पर ही क्या होता है, यह इसके द्वारा जो इसकी क्वालिटी होता है वह प्रदर्शित होता है दोस्तों। इसमें देखते हैं हम लोग डॉट जितने नज़दीक होंगे चित्र उतना ही अधिक सुंदर बनेगा दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं इसकी माप, मतलब जो मॉनिटर होता है इसको किससे मापा जाता है। जैसे दूरी को किलोमीटर से मापा जाता है और जो समय होता है उसको सेकंड से मापा जाता है, सेम उसी प्रकार से जो मॉनिटर होता है मॉनिटर को डॉट पर इंच से मापा जाता है दोस्तों। तो इसके आगे हम लोग नेक्स्ट इसमें और देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं हम लोग रिजोल्यूशन। रिजोल्यूशन क्या होता है, जो मॉनिटर होता है मॉनिटर के उसका जो स्क्रीन होता है, स्क्रीन इस प्रकार से है, इसमें वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, मतलब जो इसकी क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर में जितने इसकी जो क्या होगा पिक्सेल्स की संख्या, पिक्सेल्स की संख्या जितनी अधिक होगी उसकी रेजोल्यूशन शक्ति उतनी ही अधिक होगी। मतलब पिक्सेल्स की संख्या जितना अधिक होगा पिक्चर की क्वालिटी उतना ही अधिक और चमकीला होगा दोस्तों। तो जो पहले वाला जो मॉनिटर आता था या फिर जो टीवी आता था या फिर जो मोबाइल आता था, उसमें क्या था, जो जो रेजोल्यूशन होता था, कहने का मतलब यह है कि उसमें पिक्सेल्स की संख्या कम होती थी, इसलिए उसमें जो पिक्चर क्वालिटी होता था वह बहुत ही कम होता था। इसमें हम लोग देखते हैं कि 15 इंच के जो S V G A monitor की रेजोल्यूशन दस चौबीस और सात सौ अड़सठ पिक्सल्स इसकी होती है।
यह एक क्या है, एक मानक है। क्वेश्चन में पूछने की पूरी तरह से संभावना है कि जो 15 इंच का एस वी जी ए होता है, मॉनिटर होता है, उसकी रिजोल्यूशन, इसकी मानक कितना होता है, तो दस चौबीस सात सौ अड़सठ पिक्सल्स इसकी होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं रिफ्रेश रेट। रिफ्रेश रेट क्या होता है, प्रत्येक सेकंड सूचना को रिफ्रेश करता है। मतलब वह प्रत्येक सेकंड जितना अधिक वह सूचनाओं को एक के बाद एक प्रदर्शित करता है, वही क्या होता है, रिफ्रेश रेट होता है। जैसे कि हम लोग computer को या फिर मॉनिटर को, computer या फिर लैपटॉप को रिफ्रेश करते हैं, वही क्या होता है, तुरंत तुरंत रिफ्रेश करते हैं तो क्या होता है, उसमें जो उसकी आ, क्या बोलते हैं, उसकी जो शक्ति होता है वो बढ़ जाता है। ठीक उसी प्रकार से रिफ्रेश रेट यही होता है दोस्तों। इसे हर्ट्ज से मापा जाता है। रेट अधिक हो तो गुणवत्ता भी बढ़ती है, मतलब रिफ्रेश रेट जितना अधिक होगा उसकी गुणवत्ता उतना ही अधिक होगी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं रिस्पॉन्स टाइम। किसी पिक्सल्स, हम जानते हैं, अभी हम लोगों ने पढ़ा है कि जो मॉनिटर होता है उसका स्क्रीन होता है, वह कई उसमें पिक्सल्स होते हैं और प्रत्येक पिक्सल्स के से ही क्या होता है, उसमें चित्र बनता है। मतलब एक पिक्चर है तो मान के चलिए कि ये मेरा हाथ है, हाथ में इसमें मान के चलिए ये मैं एलईडी के अंदर में हूँ, तो इसमें क्या है, बहुत सारे इसमें पिक्सल्स होंगे और इसी पिक्सल्स के सहायता से ही क्या होता है, चित्र बनता है। तो वही पिक्सल्स में क्या होता है कि उसमें एक कलर से दूसरा कलर चेंज करने की जो शक्ति होता है वह जितना अधिक होगा, मतलब वह बहुत जल्दी जल्दी एक पिक्सल्स में उसकी जो क्वालिटी, एक पिक्सल्स में उसकी जो कलर होता है, कलर को चेंज करने की शक्ति जितना अधिक होगा वही उसका क्या कहलाता है, रिस्पॉन्स टाइम कहलाता है। इसमें देखते हैं किसी पिक्सल्स द्वारा एक रंग से दूसरे रंग को लाने में लगा समय को ही क्या कहा जाता है, रिस्पॉन्स टाइम कहते हैं। मतलब बेहतर मॉनिटर के लिए रिस्पॉन्स टाइम कम होता है। मतलब एक पिक्सल्स में कलर को एक कलर से दूसरा कलर लाने में जितना कम समय लगेगा उतना ही अधिक क्या होगा, उसका रिस्पॉन्स टाइम बेहतर होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो मॉनिटर की लंबाई को किससे मापा जाता है, इसको इसके विकर्ण से मापा जाता है। मतलब कि जैसे कि ये क्या है, मॉनिटर है, तो मॉनिटर के इसके विकर्ण से इस प्रकार से, इस प्रकार से इसको मापा जाता है। जो 15 इंच का टीवी होगा या फिर जो मॉनिटर होगा इसे विकर्ण से ही मापा जाता है, टीवी का भी और जो मॉनिटर होता है उसका भी, तो इसका इसी विकर्ण से ही मापा जाता है दोस्तों। तो अभी तक हम लोग जितना पढ़ा उसका क्विक रिवीजन करते हैं। अभी हम लोगों ने देखा जो रिजोल्यूशन, रेजोल्यूशन क्या होता है, इसमें जो हॉरिजेंटल और वर्टिकल, मतलब इस प्रकार से इस प्रकार से मान के चलिए वर्टिकल और ये हो गया हॉरिजॉन्टल। इसमें जो बीच में जितना अधिक पिक्सल्स आएगा, पिक्सल्स की संख्या अधिक होगा तो क्या होगा, उसको जो रेजोल्यूशन शक्ति उतना ही अधिक होगा। इसमें हम लोग नेक्स्ट देखते हैं कि जो 15 इंच के S V G A monitor की रिस्पॉन्स की रिस, की रिजोल्यूशन दस चौबीस सात सौ अड़सठ पिक्सल्स होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो इसका रिफ्रेश रेट देखते हैं तो रिफ्रेश रेट क्या होता है, प्रत्येक सेकंड सूचना को रिफ्रेश करता है, मतलब एक सेकंड में वह कितना अधिक सूचनाओं को एक के बाद एक लाता है वही क्या कहलाता है, रिफ्रेश रेट कहलाता है। इसे किसे मापा जाता है, इसे हर्ट्ज से मापा जाता है। रेट अधिक तो गुणवत्ता भी अधिक होगा दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग रिस्पॉन्स टाइम। किसी पिक्सल्स के द्वारा क्या होता है, एक रंग से दूसरे रंग में लाना, मतलब एक पिक्सल है उसमें मान के चलिए लाल है, उससे फिर उसको काला करना, वो जितना अधिक कर पाएगा वही क्या होगा, उसका रिस्पॉन्स टाइम होगा। मतलब एक के बाद में दूसरा कलर लाना ही वो क्या कहलाता है, उसका रिस्पॉन्स टाइम कहलाता है। यह जितना अधिक जल्दी करेगा मॉनिटर उतना ही अधिक क्या होगा, बेहतर होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग मॉनिटर की जो लंबाई होता है उसको विकर्ण से मापा जाता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ में शेयर भी कर लीजिए। इससे मेरा क्या होता है, नए नए वीडियो बनाने के लिए मेरा मोटिवेशन बना रहता है। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी कीजिए। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।